गर्भावस्था के दौरान दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि गर्भ में बच्चा या तो बहुत ज्यादा हलचल करता है या फिर बहुत ही ज्यादा कम. तो इसके क्या कारण होते हैं? आज आप इस वीडियो के अंदर जानने वाली हैं. अगर आप गर्भवती हैं तो आप हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि आपकी मदद हो सकें. क्योंकि आज हम इस वीडियो में आपको कुछ उपाय भी बताएंगे. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं. अभी तक आपने हमें फॉलो या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर कर लें. गर्भ में बच्चे की हल्चल कम होने के कारण, अगर 24 सपताह के बाद तक बच्चे की हल्चल महसूस नहीं होती है, तो इस स्थिती में तुरं के इंफेक्शन या अन्य समस्या का संकेत हो सकता है. अगर शिशू की हल्चल कम हो गई है, तो यह शिशू के धीमे विकास का संकेत हो सकता है. बच्चे के प्लेसेंटा या महिला के गर्भाशय में कोई समस्या होने पर भी गर्भ में बच्चे की हल्चल कम हो सकती है. दे सकते हैं। इससे बच्चे की हार्ट रेट और एक्टिविटी का पता लगाया जा सकता है। इसके अलावा थ्री डाइमेंशनल अल्ट्रासाउंड से भी बच्चे के विकास व वृद्धि पर नजर रखी जा सकती है। गर्भ में बच्चे की हलचल कैसे बढ़ाएं? चलिए बताते हैं। गर्भ में बच्चे की हलचल ज्यादा होने के कारण जैसे जैसे गर्भ अवस्था आगे बढ़ेगी, बच्चा बढ़ने लगेगा और वह अधिक एक्टिव होने लगेगा। गर्भ में हिलते हुए देख सकते हैं। ये स्थिती अच्छी होती है क्योंकि इस समय बच्चे का वजन बढ़ रहा होता है और बच्चे का विकास हो रहा होता है। रिसर्च से पता चलता है कि तीसरी तिमाही में बच्चा हर घंटे में लगभग 30 बार हिल सकता है। खाना खाने के बाद जब महिला बिस्तर पर लेटती हैं तो बच्चा अधर सकता है। इस स्थिती में चिंता करने की जरूरत नहीं है। गर्भावस्था के 36 हफते से ज्यादा होने पर शिशु की गतिविधी अधिक हो सकती है। अगर बच्चे ने हलचल करना शुरू कर दिया है लेकिन फिर कुछ दिनों बाद वह टू घंटे में 10 से कम बार हिल रहा है तो इस स्थिती को बिलकुल अंदेखा न करें। बच्चे का सामान्य से कम हिलना थोड़ा चिंता जनक हो सकता है। ऐसे में महिला को बच्चे के किक काउंट पर ध्यान देना चाहिए। अगर शिशु कम मूवमेंट कर रहा है तो डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करें। वहीं बहुत अधिक मूवमेंट करने पर भी एक बार डॉक्टर से मिल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। अगर आपकी इस वीडियो के द्वारा मदद हुई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फॉलो जरूर कीजिए, चैनल पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।